एक बार फिर से आप सभी का आपके प्यारे से YouTube channel LKM study के इस लेटेस्ट video में बहुत बहुत स्वागत है। मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस video में class 12th के बच्चों के लिए मानव जनन के सभी ऑब्जेक्टिव 25 ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर हाजिर हो गए हैं। एकदम जानदार शानदार इस पेपर से अगर कोई भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न आ जाता है तो मेरे प्यारे बच्चों आप छोड़ कर नहीं आओगे, इससे बाहर का नहीं आएगा, ये मेरी अपनी गारंटी है, ठीक है ना। 25 बहुविकल्पी प्रश्न आपको इस video में बताने वाले हैं। अगर इस मानव जनन से आ जाएगा कोई भी बहुविकल्पी प्रश्न तो मेरे 25 बहुविकल्पी प्रश्न में जरूर रहेगा वो, ठीक है। वीडियो को पूरा देखना मेरे प्यारे बच्चों, आपके लिए बहुत ही कठिन परिश्रम के बाद ये सारी चीजें तैयार की जा रही हैं, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। और board exam में आपको 95% मैं दिलवाकर ही दम लूंगा, ठीक है ना। कितना परसेंट? 95%। जिन बच्चों को 95% लेना है मेरे साथ जुड़ जाए, चैनल से जुड़ जाए, इस चैनल से जुड़े, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड सर्किल में जरूर सेंड करें इस चैनल को, ठीक है ना। जरूर शेयर करें, फटाफट शेयर कर दें एक बार। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नर सहायक ग्रंथि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन नर सहायक ग्रंथि नहीं है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर है तुम्बिका जो है नर सहायक ग्रंथि नहीं है, ठीक है ना, तुम्बिका। बाकी शुक्राशय भी है, प्रोस्टेस्ट प्रोटेस्ट भी है, बल्ब <clears throat> बोयूरेथ्रल ग्रंथि भी है, मतलब ये सारे हैं लेकिन तुम्बिका नहीं है, ठीक है ना। अब आ जाइए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, ध्यान देना, एमनियोटिक द्रव की कोशिकाओं में निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति से भ्रूणीय शिशु का लिंग निर्धारण होता है? किससे होता है मेरे प्यारे बच्चों? बार पिंड से जो है ये लिंग निर्धारण किया जाता है। किससे किया जाता है? बार पिंड से, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जरा ध्यान देना। अगला क्वेश्चन रहा आपके सामने ये, ठीक है ना, ये रहा मेरे प्यारे बच्चों आपके सामने अगला क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, ध्यान देना।
ध्यान देना, ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य निम्नलिखित में से कौन सी झिल्ली करता है? ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य निम्नलिखित में से कौन सी झिल्ली करती है दोस्तों? तो याद रखना, अपरा या कोरियान, अपरा या कोरियान जो है ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य करती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। वीडियो को जरूर शेयर करें, नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़े सभी बच्चे, ठीक है ना। अ-, अगला है अपरा का कार्य है। अपरा का कार्य क्या है दोस्तों? उपर्युक्त सभी अपरा का कार्य है, यानी भ्रूण को ऑक्सीजन की आपूर्ति करना, भ्रूण को पोषण प्रदान करना, भ्रूण के उत्सर्जी पदार्थों का निष्कासन करना, ये अपरा का कार्य होता है। किसका कार्य होता है मेरे प्यारे बच्चों? अपरा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा ध्यान देना। मानव अंडाशयी चक्र में अंडोत्सर्ग किस दिन होता है? मानव अंडाशयी चक्र में अंडोत्सर्ग किस दिन होता है? तो याद रखना चक्र के चौदहवें दिन, चक्र के चौदहवें दिन यानी मासिक चक्र के चौदहवें दिन जो है मानव अंडाशयी चक्र में अंडोत्सर्ग होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे जरा ध्यान देना मेरे प्यारे बच्चों, मानव के स्पर्मेडिस स्पर्मेटिस्ड टिस में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, तेईस गुणसूत्र होते हैं। कितने गुणसूत्र होते हैं? तेईस गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अगला है, मनुष्य के भ्रूणीय विकास में प्रावस्थाओं का क्रम। मनुष्य के भ्रूणीय विकास में प्रावस्थाओं का क्रम होता है, किसमें होता है मेरे प्यारे बच्चों? युग्मनज अर्थात जाइगोट विलयन ब्लास्टुला गैस्टुला में। युग्मनज अर्थात जाइगोट विदलन ब्लास्टुला गैस्टुला में मनुष्य के भ्रूणीय विकास में प्रावस्थाओं का क्रम होता है। ओके, अब आगे देखेंगे। अगला है मनुष्य में तंत्रिका कोशिकाओं, मनुष्य एवं भ्रूण तंत्रिका तंत्र का विकास किससे होता है? मनुष्य में तंत्रिका कोशिकाओं, मस्तिष्क एवं भ्रूण सॉरी पूर्ण तंत्रिका तंत्र का विकास किससे होता है? तो याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, एक्टोडर्म में, एक्टोडर्म में जो है तंत्रिका कोशिकाओं, मस्तिष्क एवं पूर्ण तंत्रिका तंत्र का विकास होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, ब्लास्टोसील के बनने से भ्रूण बन जाता है। ब्लास्टोसील के बनने से भ्रूण कब बनता है दोस्तों? ब्लास्टुला से ये भ्रूण तैयार होता है। कहां से? ब्लास्टुला से भ्रूण। फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। अगर आप सभी को इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको पीडीएफ मिलेगा subject study टेलीग्राम। सभी लोग टेलीग्राम ज्वाइन करें, वहां पे जाके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। क्या मिल जाएगा आपको? पीडीएफ 25 बहुविकल्पी प्रश्न का पीडीएफ जिन बच्चों को डाउनलोड करना है सभी बच्चे जाके subject study टेलीग्राम से जुड़े, वहां पे जाके आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ध्यान देना। ग्राफियन पुटिकाएं कहाँ होती हैं? ग्राफियन पुटिकाएं कहाँ होती है दोस्तों? मनुष्य की थायराइड में होती है, या फिर स्त्री के अंडाशय में होती है, या फिर पुरुष के वृषण में होती है, या मेढक के अंडाशय में होती है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी राइट है, यानी स्त्री के अंडाशय में ग्राफियन पुटिकाएं होती हैं, ठीक है ना। ग्राफियन पुटिकाएं कहाँ होती हैं? स्त्रियों के अंडाशय में, अंडवाहिनी में ग्राफियन पुटिकाएं पाई जाती हैं। अब अगले बात करते हैं दोस्तों, स्त्री में निषेचन कहाँ होता है? स्त्री में निषेचन अंडवाहिनी नलिका में होती है। स्त्रियों में निषेचन कहाँ होता है मेरे प्यारे बच्चों? तो स्त्रियों में निषेचन होता है अंडवाहिनी नलिका में होता है, ठीक है ना। अब ध्यान देना, सर्टोली की कोशिकाएं कहाँ होती हैं? सर्टोली की कोशिकाएं कहाँ होती हैं? ये होती हैं वृषण में। कहाँ होती हैं दोस्तों? सर्टोली की कोशिकाएं वृषण में होती हैं। इस चीज को याद रखना, कहाँ होती हैं? वृषण में। लेडिंग की कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? लेडिंग की कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? तो ये पाई जाती हैं वृषण में दोस्तों। लेडिंग की कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? ये पाई जाती हैं वृषण में। सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जरा ध्यान देना, स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा।
स्त्रियों में अंडाशय से अंडाणु के मुक्त होने की क्रिया को कहते हैं। फिर समझिएगा, स्त्रियों में अंडाशय से अंडाणु के मुक्त होने की क्रिया को क्या बोलते हैं? ओव्यूलेशन। ओव्यूलेशन जो है स्त्रियों में अंडाशय से अंडाणु के मुक्त होने की क्रिया को ओव्यूलेशन कहते हैं। Okay, next question, progesterone hormone का स्रवण किसके द्वारा होता है? प्रोजेस्टोन हार्मोन का स्रवण किसके द्वारा होता है दोस्तों? तो याद रखना कार्पस, कार्पस ल्यूटियम जो है ये प्रोस्टोन हार्मोन का स्रवण द्वारा होता है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा, ध्यान देना दोस्तों, जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को मेरे प्यारे बच्चों स्क्रीनशॉट लेके एक जगह रख लीजिए, या फिर इसका पीडीएफ लेना है, मैंने अभी बोला subject study Telegram Channel को ज्वाइन कर ले, वहां से इसका पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा। स्त्री में अंडोत्सर्ग के बाद ग्राफियन पुटिका के फट जाने पर कौन सी संरचना बनती है? फिर से समझिए, स्त्री में अंडोत्सर्ग के बाद ग्राफियन पुटिका के फट जाने पर कौन सी संरचना बनती है? तो ये बनती है कार्पस न्यूलिटियम। कार्पस ल्यूटियम जो है स्त्री में अंडोत्सर्ग के बाद ग्राफियन पुटिका के फट जाने पर कार्पस ल्यूटियम बनता है, ठीक है ना, ये वाली संरचना बन जाती है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्टोली की कोशिकाएं होती हैं, तो सर्टोली की जो कोशिका होती है वृषणों में और विकासशील शुक्राणुओं का पोषण करती हैं, ये सर्टोली की कोशिकाएं होती हैं। इसकी सर्टोली की कोशिकाएं होती हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, अंडोत्सर्ग डिंबोत्सर्ग किस हार्मोन के नियंत्रण में होता है? अंडोत्सर्ग डिंबोत्सर्ग किस हार्मोन के नियंत्रण द्वारा होता है? तो ये होता है एफ एस एच और एल एच। एफ एस एच और एल एच जो है अंडोत्सर्ग डिंबोत्सर्ग हार्मोन के नियंत्रण से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बीसवां नंबर पे आ जाते हैं, ठीक है ना। पुरुष के वृषणों में नर हार्मोन का स्रावण करने वाली कोशिकाएं, पुरुष के वृषणों में नर हार्मोन का स्रावण करने वाली कोशिकाएं कौन होती हैं? तो ये होती हैं लेडिंग, लेडिंग की कोशिकाएं, ठीक है ना, लेडिंग की कोशिकाएं करती हैं वृषणों में हार्मोन।
अगले क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। मैथुन के समय योनि को चिकना बनाने हेतु एक क्षारीय द्रव का स्रवण करने वाली ग्रंथि है। फिर समझिएगा, मैथुन के समय योनि को चिकना बनाने हेतु एक क्षारीय द्रव का स्रवण करने वाली ग्रंथि है काउपर्स जो है, ये जो है योनि को चिकना बनाती है। क्या बनाती है दोस्तों? चिकना बनाती है, जिसका नाम है काउपर्स। ये आपके योनि को क्या बना देगी? चिकना बना देगी, ठीक है ना, मैथुन के समय। आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्रवाहक उच्छेदन के बारे में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? फिर समझिए, शुक्रवाहक उत्तेजन के बारे में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो ये है एपिडिडाइमिस में शुक्राणु नहीं होते, ये गलत है, ठीक है ना। ये क्या है दोस्तों? ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा ध्यान देना, संयोजी ऊतकों का विकास निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? तो ये होता है भ्रूणीय मीसोडर्म द्वारा। किसके द्वारा? भ्रूणीय मीसोडर्म द्वारा ये संयोजी ऊतकों के विकास होते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जरा ध्यान देना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शुक्राणुओं के परिवहन के पथ को सही रूप में बताता है? तो ये याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, ये वृषण जालिका, वृषण जालिका अपवाही वाहिकाएं एपिडिडाइमिस शुक्रवाहक जो है बताते हैं, ठीक है ना। लास्ट और अंतिम प्रश्न जरा ध्यान देना, लास्ट और अंतिम यानी 25 नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि अस्थायी है? जिसका नाम है पीतक पिंड। पीतक पिंड जो है मनुष्य के शरीर में एक अंतःस्रावी ग्रंथ जो है अस्थायी है, यानी बदलता हुआ रहता है। दोस्तों इस तरीके से ये जो 25 हमारे प्रश्न हैं बहुविकल्पी प्रश्न, इसे आप याद रखना। बहुत ही जबरदस्त बहुविकल्पी प्रश्न आपके सामने ये मानव जनन से है, ठीक है ना। इससे बाहर का अगर मानव जनन में बहुविकल्पी आ गया तो इसी 25 बहुविकल्पी प्रश्न में आपको वो प्रश्न मिल जाएगा। इसे जरूर तैयार कर लेना, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है ना। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे इसी एक नए लेटेस्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार एवं धन्यवाद।